में युवक ने खुदकुशी की है। आपको बता दें, अपील सेक्शन के कमरे में फंदे से इसका शव लटका मिला है। जयपुर से इस वक्त ये बड़ी खबर सामने आई है। हाईकोर्ट का संविदा कर्मचारी बताया जा रहा है ये मृतक, और आत्महत्या के कारणों का फिलहाल खुलासा नहीं हो पाया है, लेकिन इस वक्त की ये बड़ी खबर सामने आई है। अशोकनगर थाना पुलिस ने मौके का मुआयना किया है। इस पूरे मामले को लेकर के पुलिस जांच पड़ताल करती हुई नजर आ रही है और ये बड़े अपडेट सामने आए हैं, जहां जयपुर में हाईकोर्ट परिसर में युवक ने खुदकुशी की है। आपको बता दें, फंदे से लटका इस युवक का शव मिला है और अपील सेक्शन के कमरे में फंदे से लटका इस युवक का शव मिला है। हाईकोर्ट का संविदा कर्मचारी ये मृतक बताया जा रहा है। इस पूरे मामले को लेकर के लगातार छानबीन की जा रही है। आत्महत्या के कारणों का फिलहाल खुलासा नहीं हो पाया। तो जयपुर में हाईकोर्ट परिसर में एक युवक ने खुदकुशी की है। अपील सेक्शन के कमरे में फंदे से इस युवक का शव लटका मिला है। इसी के साथ साथ हाईकोर्ट का संविदा कर्मचारी ये मृतक बताया जा रहा है। वहीं अगर बात करें तो आत्महत्या के कारणों का फिलहाल पता नहीं चल पाया है। इसको लेकर के कोई खुलासा सामने नहीं आया है और पुलिस लगातार इस मामले को लेकर के छानबीन कर रही है। और इसी खबर को लेकर के हमारे सहयोगी मोहम्मद रजाउल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं। रजाउल्लाह, इस खबर को लेकर के क्या कुछ जानकारियां सामने आ रही हैं?
बिल्कुल, देखिए राजधानी जयपुर के हाई कोर्ट में इस तरह का जो बड़ा मामला है वो सामने आया है। थर्ड फ्लोर का जो बी ब्लॉक है वहां पर एक जो कर्मचारी है, संविदा पर कर्मचारी मनीष, उसने सुसाइड कर लिया। हालांकि पुलिस को किसी तरीके से सुसाइड नोट है वो यहाँ पर बरामद नहीं हुआ है। जैसे ही लोगों ने शव को देखा वैसे ही पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद अशोकनगर थाना पुलिस मौके पर पहुंची, शव को अपने कब्जे में ले लिया है। फिलहाल जो अशोकनगर थाना पुलिस है वो मामले की जांच करती हुई नजर आ रही है। जी
इसी के साथ साथ रजाउल्लाह, क्या कुछ कारण बताए जा रहे हैं?
देखिए, अभी कारणों का खुलासा नहीं हो पाया है। अज्ञात कारण की वजह से जो है सुसाइड करने का मामला सामने आ रहा है। पुलिस को मौके से किसी तरह से कोई प्रेस नोट, वो जो सुसाइड नोट है वो यहाँ पर बरामद नहीं हुआ है। इसके अलावा किसी तरह से कोई वीडियो वगैरह कुछ भी अभी तक पुलिस के हाथ नहीं लगा है। फिलहाल मामले को लेकर जो जांच है वो की जा रही है। मोबाइल पुलिस को अपनी कस्टडी में ले लिया है।
हम्म
फिलहाल अब देखने वाली बात होगी मामले को लेकर क्या कुछ कारण इस मामले के अंदर सामने आते हैं। जी।
जी रजाउल्लाह, इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो जयपुर से ये बड़ी खबर सामने आई है, जहां हाईकोर्ट परिसर में ये घटना सामने आई है। हाईकोर्ट परिसर में युवक ने खुदकुशी की है और इस मामले को लेकर के पुलिस लगातार जांच पड़ताल कर रही है। वहीं कोटा।